Hello friends, welcome to my channel तो आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेर करूँगी मेरी रीसेंट वीकली और मंथली शॉपिंग की कुछ आइटम्स जो हमने दो डिफरेंट स्टोर से खरीदे थे और कैनाडा में हमारा सबसे ज़्यादा खर्च महिने का जो होता है वो रेंट पे होता है और उसके पाद आता है हमारा ग्रॉसरी का नमबर तो मैं आपको बताऊंगी कि यहां की आइटम्स की प्राइजिस कैसी है डॉलर्स में और वीडियो के एंड में मैं आपके साथ एक सामरी शेयर करूंगी जिसमें मैं आपको बताऊंगी कि टोटल हमने कितना स्पेंड किया से आपको एक आइडिया हो जाएगा कि कितना एक्सपेंसिव है कैनाडा में ग्रॉसरी परचेस तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं पर उसके पहले मैं आपको कुछ सजेशन्स देना चाहूंगी विद रिगाद्स टू ग्रॉसरी शॉपिंग हीर सबसे पहला है कि आप हमेशा एक शॉपिंग लिस्ट बना ले पहले से ही ताकि आपको जरूरत का सारा समान आप एक साथ ले सके विदाउट मिसिंग आउट इनी आइटम क्योंकि इंडिया की तरह यहां लोकल शॉप्स घर के बगल में नहीं होती है कि जब मन क्या गए और खरीद लिया समान तो हमें एक साथ ही काफी चीजों की शॉपिंग करनी पड़ती है एंड सेके एक डॉलर कोईन हमें हमें लेके जाना पड़ता है शॉप मे क्योंकि स्टोर में जब हम एंटर करते हैं और अपना स्टोलर लेके जाते हैं हमें वह वन डॉलर को इंसर्ट करना पड़ता है तब ही आपने कार्ट को स्टोर के अंदर लेके जा सकते हैं तुछ है कि आप हमेशे प्राइज मैचिंग करो मतलब कि अगर हम सपोज एक रॉस स्टोर जैसे noprol वहां से शॉपिंग कर रहहें और हमेंकि कोई भी आइटम हमें 10 तोलर के मिल रही है और वही सथी fire वॉलव वालमार्क में 5 तोलर के मिल रहे सकते हैं तो मैं एक ऑनलाइन फ्लायर कैसा होता है मैं आपको दिखाती हूं तो हमने यह टाइब किया है ओल्ल trib functions scarborough मतलब जो भी आपका city name है and flyer and यह हमने इस पर click किया so these are our flyers and validity date range भी होती है हरे के लिए suppose यह आशिरबाद वार्टा का हम देखते हैं तो यह दिखा रहा है कि it is for 11.97 dollars and अगर आपको नोफिल्स में इससे जादा प्राइस मिल रहा है तो आप यह दिखा कर reduce price पे इस item को ले सकते हैं similarly हम दूसरे items के लिए भी इसी तरह से देखेंगे तो I hope आपको यह चीज़ समझ में आई हो and चलिए आप वीडियो को start करती हो तो वीडियो में मैं आपको सारे items दिखाती जाओंगे साथ में उनकी prices भी दिखाऊंगे and वीडियो के end में मैं आपको बताऊंगे कि किस तरह से हमने total जितना हमारा expense हुआ है वो dollars में कितना था and उसका equivalent amount in rupees Indian rupees कितना हुआ so आपको एक idea मिल जाएगा कि हमने एक time में कितना amount spent किया है अपनी grocery purchase पे यह गाला apples 305 rupees organic spring salad mix 1.36 kg बनाना है जो कि है करीब 110 rupees के दो पक्स bread के है and इनका price around 305 rupees sona musuri rice जो हम regularly use करते है 9 kg है करीब 1000 rupees का है यह and कुछ vegetables लिया है like capsicum loose pallak bunches दनिया का एक bundle है जो almost 60 rupees का है broccoli full gobi और यह है different variety of tomatoes salad के लिए लिए है हमने लोकी है 2 piece करीब 220 rupees की oranges लिए है 1.36 kg यह है around 426 rupees के यह है organic carrots पनीर है करीब 400 grams 317 rupees का है यह 3 pieces nimbo है 2 मूली है 3 packs तही के है यह तीनों का combined price है करीब 450 rupees next is this milk packet जो 4 liters की होती है and हम 2 type के milks लेते हैं एक हम लेते हैं 3.8% organic whole milk जो बच्चे के लिए लेते हैं जिसमें fat content थोड़ा जादा रहता है और हम अपने लिए लेते हैं थोड़ा less fat milk which is 2% peanut butter है which I use regularly for breakfast yellow potatoes 4.54 kg है यह है around 365 rupees के 2.27 kg का red onion जिसका price है करीब 240 rupees Indian rupees में यह tomatoes जो हम डेली cooking के लिए यूज करते हैं यह एक different variety है पहले जो मैंने आपको दिखाया वो salad के लिए था और यह regular use के लिए है यह है एक बड़ा bunch of garlic जो हम Costco wholesale store से लेते हैं Lipton brand का 2 different flavors की green tea है यह Dazzle multi surface cleaner है यह dish washing liquid है parmalif का यह है disinfectant wipes and disinfectant spray Vaseline लिया है क्योंकि dry skin problems बहुत होती है यहाँ पे तो यह हमने लिया है Aveeno का daily moisturizing lotion and यह है skin relief body wash Aveeno का ही next यह Cetafil का gentle skin cleanser है जो body and face दोनों के लिए है बट मैं ऐसे face के लिए ही use करती हूँ फिर यह लिया हमने soft soap का यह hand wash है यह pack of two आता है मैं आपको एक ही दिखा रही हूँ यहाँ पे dishwasher packs है जो हम dishwasher में use करते है and यह fabric softner sheets है जो हम कपड़ी dry करते समें use करते है in dryer शक्ती brand का काउग ही है यह है 1.6 kg का and इसका price इंडियन रुपीज में है around 13.40 यह है 16 pieces का इंग डिनर सेट जो मैंने लिया है Costco से यह है कर्कलन की organic sugar जो हम एक बड़ लेते हैं तो I think around 4-5 months तो और आम से यह packet जमाना चलता है यह है frozen pizza कभी-कभी यह good option होता है as a pre-prepared meal shredded cheese which we use with this pizza for toppings so यह थी मेरी grocery haul and सारे items की combined price excluding the dinner set क्यूंकि वो तो एक one-time purchase था मेरा was $328 हमने spend किया था total purchase पे जो कि अगर हम इंडियन रुपीज में convert करूं मैं considering the current exchange rate तो वो आता है लगबग 20,000 रुपीज और I hope कि वीडियो आपको थोड़ी informative लगी हो and अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक कर दीजे and चैनल को भी प्लीज सब्सक्राइब करना चलिए मिलती हूं फिर मैं आपसे दूसरी वीडियो में अच्छी अपलोग तारी चैनल कर दो जो के लाइक यो आपको डिक चारे कर दो अबाइक